Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynecologist and obstetrician. आज हम बात करने जा रहे हैं कि प्रेगनेंसी में होने वाली खुजली के बारे में। बहुत से पेशेंट होते हैं जो बार बार शिकायत करते हैं कि मैडम बहुत खुजली हो रही है, तो आखिर हमें ये खुजली क्यों हो रही है? तो हम उसी चीज़ का जवाब देने जा रहे हैं कि आखिर प्रेगनेंसी में खुजली होती क्यों है। जनरली प्रेगनेंसी में खुजली नहीं होती है, first thing, important thing, because यदि खुजली हो रही है दैट मीन्स कि इट इज़ अ डिजीज़. कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से खुजली हो रही है। और यदि बहुत सिवियर है खुजली, यानी कि आपके हाथों पे, पैरों पे, पूरी बॉडी पे हो रही है, तो फिर डेफिनेटली इसका इवैल्यूएशन करना बनता है कि आखिर खुजली क्यों हो रही है। जो मोस्ट कॉमन रीज़न होते हैं प्रेगनेंसी में खुजली होने के, जिसमें सबसे कॉमन कारण है कि बॉडी की ड्राइनेस हो सकती है, यानी कि स्किन की ड्राइनेस के कारण। कई बार सर्दी का टाइम चल रहा होता है, बहुत ड्राई स्किन हो गई क्योंकि हार्मोनल चेंजेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, तो ड्राइनेस ऑफ स्किन की वजह से भी कई बार खुजली होती है। तो ऐसे स्थिति में आप इमोलिएंट्स यूज़ कर सकते हैं, यानी कि जो जनरल बॉडी लोशंस होते हैं वो यूज़ कर सकते हैं, या आप कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकती हैं, या फिर भी आपकी स्किन ड्राई रहती है तो आप डेफिनेटली ग्लिसरीन यूज़ कर सकते हैं। ग्लिसरीन यूज़ करने से ग्लिसरीन को आप डाइल्यूट कर सकते हैं, आ, पानी मिलाकर या गुलाब जल मिला सकते हैं, आ, या फिर आप डायरेक्ट ग्लिसरीन भी लगा सकते हैं। तो जैसे रात में आप ग्लिसरीन लगा के सोते हैं तो आपका स्किन एकदम से स्मूथ हो जाता है और मॉर्निंग में भी आप ग्लिसरीन लगा सकते हैं, जिससे कि आपका ईचिंग अगर ड्राइनेस की वजह से तो डेफिनेटली चला जाएगा। सेकंड थिंग, यदि आपको ड्राइनेस बहुत ज़्यादा रहती है तो आपको साबुन का इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि जैसे ही आप कोई भी केमिकल अपनी स्किन पे यूज़ करेंगे तो जितना भी नॉर्मल ऑयलिंग या मॉइस्चर है बॉडी का वो चला जाएगा, तो साबुन बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना। दूसरे तरीके के वॉश आते हैं जिसमें कि साबुन नहीं होता, यानी साबुन वाला केमिकल नहीं होता है, तो आप किसी भी डर्मेटोलॉजिस्ट से आप प्रिस्क्राइब करा सकते हैं, या आप अपने गायनेक के पास भी जाते हैं उनको भी बताते हैं तो वो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करके देते हैं। दे आर मेडिकेटेड थिंग्स, तो वो जब भी आप यूज़ करेंगे तो आपका बॉडी का क्लीनिंग कंप्लीट होगा, लेकिन ड्राइनेस नहीं आएगा और, और साबुन वाला जो केमिकल होता है वो भी उसमें नहीं आएगा। दूसरा कॉमन कारण जो ईचिंग का होता है प्रेगनेंसी के अंदर, ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस होता है। ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस एक बीमारी है जो कि लीवर के एंजाइम्स बढ़ जाने के कारण होती है, और एक बाइल साल्ट होता है, केमिकल नाम होता है जो लीवर के अंदर बनता है और वो स्किन के नीचे जमा हो जाता है। और जो बाइल साल्ट होता है एक प्रूराइटिक एजेंट होता है, यानी कि खुजली करने वाला केमिकल होता है, जिसकी वजह से बॉडी में हमारे खुजली होने लगती है और इतनी ज़्यादा सिवियर खुजली होने लगती है कि कई लेडीज़ के तो हाथों पे पैरों पे खून निकल आता है। तो यदि ऐसी स्थिति है तो डॉक्टर को तुरंत रिपोर्ट करिए, बिकॉज़ ये कि बहुत सीरियस कंडीशन होती है, क्योंकि ऐसी स्थिति में जो बाइल साल्ट है जो लीवर की वजह से बन रहे हैं तो लीवर की एक बीमारी के कारण होता है, और यदि उसको टाइम पे दवाई देकर रोका ना जाए तो बच्चे की डेथ हो सकती है। This is a very serious issue.
क्योंकि ये जो बाइल साल्ट है वो कार्डियोटॉक्सिक होते हैं। कार्डियोटॉक्सिक का मतलब होता है कि यानी कि हार्ट काम करना बंद कर देता है और ये बच्चे के हार्ट पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालते हैं। तो ऐसी स्थिति को बिल्कुल भी इग्नोर ना कीजिए, क्योंकि यदि आपने इग्नोर किया तो ऐसी स्थिति में बच्चे का नुकसान आपको उठाना पड़ सकता है। तो बहुत सीरियस रहिए। यदि आपको खुजली है तो डॉक्टर को तुरंत रिपोर्ट कीजिए। डॉक्टर के पास आप जाते हैं तो सबसे पहले डॉक्टर आपका फीटल हार्ट यानी कि बच्चे की धड़कन चेक करते हैं कि बच्चा सही है या नहीं है। सेकंड थिंग, आपके लीवर फंक्शन टेस्ट कराए जाते हैं, लीवर का टेस्ट करते हैं, एक बाइल साल्ट का लेवल चेक कराया जाता है। बाइल साल्ट का लेवल यदि बढ़ा हुआ आता है और लीवर के एंजाइम्स भी बढ़े हुए आते हैं तो डॉक्टर आपको कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं दस से सात से दस दिन की। उसके बाद दोबारा चेकअप करते हैं और आपको सलाह दी जाती है कि जब तक कि आपको ये प्रॉब्लम चल रही है बच्चे के मूवमेंट्स का स्पेसिफिक ध्यान रखिए और यदि आपको लगता है कि बच्चा नहीं घूम रहा है या कम घूम रहा है तो तुरंत डॉक्टर को रिपोर्ट करें।